हेलो फ्रेंड्स, मैं पवन कुमार आपका हार्दिक स्वागत करता हूं हमारी इस कूलर मोटर कनेक्शन की वीडियो में, जिसमें कि आपको कंपनी की तरह कनेक्शन करना सिखाया जाएगा। बस आप वीडियो को एंड तक देखना और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो देख सकते हैं, कनेक्शन करने के लिए हमें सबसे पहले स्टार्टिंग coil को अंदर की ओर दबा देना है और फिर एक पाँच नंबर पीवीसी सीट का टुकड़ा लेकर इसके बीच में फंसा देना है, जिसे कि सेपरेटर कहा जाता है। ये टुकड़ा हमको बड़े ही ध्यान से लगाना है ताकि जो वायर्स हैं हमारे वाइंडिंग वायर्स वो कटे नहीं। ये स्टेनलेस होता है प्लास्टिक। और देख सकते हैं इस तरीके से हमको सेट कर देना है, जिससे कि आसानी से लग जाएगा बराबर। तो पाँच नंबर पीवीसी सीट का सेपरेटर हमारा लग चुका है। और अब जो इसके वाइंडिंग वायर्स हैं उन सभी में हमें एक नंबर स्लीव पाइप डाल देनी है। पहले हम स्टार्टिंग में डालते हैं, फिर रनिंग में। तो देख सकते हैं हमने चारों में डालकर कर दिया है कंप्लीट। और अब इसके वायर्स को जलाएंगे हल्के से, इस तरीके से हमको जला लेना है। हल्की हल्की जो इसको है लपट दिखाकर जला लेना है। फिर इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है रेगमाल की मदद से। तो देख सकते हैं हमने साफ़ करके कर दिया है कंप्लीट। और अब हम इसको डीसी टेस्ट मीटर की सहायता से चेक करेंगे कि ये वाइंडिंग सही है या गलत। तो सबसे पहले हम स्टार्टिंग के यानी कि अंदर वाली coil के दोनों सिरों में लगा कर देखते हैं। तो ये ग्लो कर रहा है मीटर, आप देख सकते हैं, यानी कि ये स्टार्टिंग वाइंडिंग एकदम परफेक्ट है। और अब रनिंग में भी लगा कर देखते हैं, तो रनिंग वाइंडिंग में भी ग्लो कर रहा है, यानी कि हमारी रनिंग वाइंडिंग भी सही है। हमारा मोटर एकदम ओके है कनेक्शन करने के लिए। तो अब हम इसके करने वाले हैं कनेक्शन। कनेक्शन करने के लिए हमें सबसे पहले किसी एक साइड के स्टार्टिंग और रनिंग वायर को आपस में मिलाकर एक कॉमन वायर बना देना है। और वायर में जो स्लीव पाइप डालनी है हमको वो तीन नंबर सिलिकॉन की डालनी है। आप किसी भी टाइप की डाल सकते हो, तीन नंबर ही डालनी है फ़िलहाल आपको। तो देख सकते हैं हमें इस तरीके से किसी एक साइड के रनिंग और स्टार्टिंग वायर को आपस में मिला देना है। दोस्तों आपको मैं बता दूं, ये कनेक्शन तभी वर्क करेगा जब आप मोटर को वाइंडिंग करते समय coil के शुरू और आखिरी के सिरे को अपनी साइड रखेंगे और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मोटर घुमाएंगे, तभी ये वर्क करेगा कनेक्शन हमारा, वरना इसकी चाल उल्टा हो जाएगी अंदर से ही। अब इसमें जो रनिंग का आप वायर देख पा रहे हैं बाहर वाली coil का, उसमें हमें एक वायर का लूप जॉइंट कर देना है, जिससे कि इसमें एक कैपेसिटर जुड़ेगा और एक सप्लाई जुड़ जाएगी, जिससे कि हमारे कैपेसिटर वाले वायर पर सप्लाई अटैच हो जाएगी अंदर से ही, बाहर से हमको अटैच नहीं करना पड़ेगा। तो इस तरीके से हमें पहले बना लेना है। और रेड वायर हम एक जो हमने कॉमन वायर बना रखा है उस पर जॉइंट करेंगे।
और जो इसका दूसरा सिरा है वो हमें रनिंग coil के इस वाले पे जॉइंट पे लगा देना है। और आप चाहें तो जो हमने लूप जोड़ा है उस पर भी इसको जॉइंट कर सकते हैं, क्योंकि वो एक ही बात होगी हमारी। तो ये जो अब सिरा बचा हुआ है रनिंग से अटैच हुआ, इसमें हम ब्लैक वायर जॉइंट करेंगे जो कि कैपेसिटर में जाएगा। और अभी हमारा एक जो है स्टार्टिंग का वायर बच रहा है, इसमें हम इसका दूसरा सिरा पीला वायर का जोड़ देते हैं। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमें जोड़ देना है। तो हमारे कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। आप अच्छे से देख लें और आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और अब हम इसमें तीन नंबर स्लीव पाइप इसके ऊपर से इसको कवर करने के लिए चढ़ा देते हैं, जिससे कि शॉर्ट सर्किट नहीं होगा और अच्छे से वर्क कर पाएगा। दोस्तों, मोटर के कनेक्शन और सिलाई से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण बातें आपको बता रहा हूँ मैं और आगे भी बताऊँगा, जिससे कि आपकी मोटर जो है वो लॉन्ग लाइफ तक वर्क करती रहेगी। तो अभी मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ, जिससे आपकी मोटर बहुत लंबे समय तक काम करेगी। दोस्तों, क्या करते हैं, कोई लोग हमेशा ऐसे ही सिलाई कर देते हैं, जिस तरीके से लीड हमने निकाल दी है, बस इस तरीके से एडजस्ट करके सिलाई कर देते हैं, बट ये गलत है। हमको सिलाई करने से पहले जहाँ जहाँ हमें सिलाई करनी है, वहाँ हमें कॉटन टेप लगा देना है, कपड़े का टेप, और उसी पे हमको इन सभी रीड्स को बाँध देना है, ताकि जो कॉइल्स की हीटिंग है वो वायर्स के संपर्क में ना आए और वायर्स अच्छी तरीके से लॉन्ग लाइफ तक सप्लाई प्रदान करते रहें। तो देख सकते हैं हमने कॉटन टेप लगा दिया है और इसको अब हम सिलाई करेंगे। इसके वायर को कैसे एडजस्ट करना है वो सब आपको बताएंगे। तो ये हमारे पास सुई धागा है जिससे कि हम इसकी करेंगे सिलाई। तो देख सकते हैं हमें इस तरीके से वायर को एडजस्ट करके इसमें सिलाई कर देना है। तो सिलाई करने के लिए सबसे पहले इसमें खूंटा गांठ लगा देते हैं, ये तो आप जानते ही होंगे। तो खूंटा गांठ हमें ऐसे ही लगा देना है और इसको फुल टाइट कर देना है। दोस्तों, सिलाई करते वक्त हमें मोटर को फुल टाइट ही करना है ताकि जो इसकी कॉइल्स हैं वो वाइब्रेट ना हो और मोटर लंबे समय तक वर्क करता रहे। दोस्तों, यदि हम इसमें जो है कॉटन टेप लगाए हैं वो यदि हम नहीं लगाते तो ये हमारा एक दो महीने चलता और इसके वायर्स हीट हो जाते, फिर से हमें खोलकर इसकी रीड्स चेंज करनी पड़ती। और अब हम देख देख सकते हैं इसकी कर रहे हैं सिलाई। एक स्लाट छोड़ छोड़ कर हमें फंदे डालते रहना है और अच्छे से टाइट कर देना है। तो देख सकते हैं हमने सिलाई करके कर दिया है कंप्लीट। और अब इसको शेप में ले लेते हैं।
और फिर हम बताते हैं आपको आगे का प्रोसेस। तो एक एक स्लॉट छोड़कर हमने सिलाई किया है। और जो ये हमारे आप देख पा रहे हैं येलो वायर, ये हमारे कैपेसिटर को होंगे और जो रेड वायर हैं वो हमारे सप्लाई में जुड़ेंगे। तो जैसा कि हमने अभी सिलाई किया है उसी तरीके से हमको इसके इस साइड में भी सिलाई करके कंप्लीट कर देना है, बीच में सेपरेटर लगा करके। दोस्तों और अभी बात ख़त्म नहीं हुई, इसमें जब रूटर डलता है तो वाइंडिंग से अटैच होता है, तो इसके खातिर वाइंडिंग को हमें इधर उधर बढ़िया से साइज कर लेना है और इसके स्लॉट पेपर को दबा लेना है, जिससे कि रूटर आसानी से अंदर घूम सके और मोटर अच्छे से वर्क करे।